हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है TrainwithShubham चैनल पे। और अभी तक आप लोग देख रहे थे कि कैसे एक lambda function बनता है। लोगों ने ये lambda function बनाया है जहां पे हम लोगों ने बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से एक आ, समझा था कि कैसे lambda फंक्शंस काम करते हैं, कैसे लेयर्स ऐड होते हैं। और आज की वीडियो में हम लोग api gateway के साथ इंटीग्रेशन करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने api gateway पे। तो api gateway रेडी है। Api gateway क्या होता है? जहां पे आप एपीआईज बना सकते हो। एपीआई क्या होता है, इस पे मैं पहले बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूं। आपने वीडियोस अभी तक नहीं चेकआउट किए तो तुरंत कर लीजिए, बहुत सारे वीडियोस बनाए एपीआई क्या होता है। तो हम लोग एक रेस्ट एपीआई बनाने वाले हैं जो हमारे lambda function को पावर करेगा। मतलब समझ लीजिए कुछ तो ऐसा रहेगा कि ये हमारा lambda function बना हुआ है, ठीक है, ये हमारा lambda function बना हुआ है, ये हमारा api gateway है जिसमें बताएगा ये पोस्ट एपीआई है या गेट एपीआई है, या मोस्टली हम लोग गेट एपीआई बनाएंगे, ठीक है, गेट एपीआई है। और फिर ये एपीआई यहां से इंटीग्रेटेड रहेगी, तो जिसको भी एपीआई कॉल करनी है वो बेसिकली आपका api gateway के थ्रू ही आगे जाएगा और ये रिस्पॉन्स लेके देगा, ठीक है। सिंपल सा बात होता है। api gateway, जैसे gateway नाम दिया ना, gateway, आप गेट खोलो, अंदर जाओ, गेट बंद करके बाहर आओ, ठीक है, api gateway. अब मैं api gateway पे जाता हूं, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है, AWS के अंदर api gateway सर्च कर लो और आपका तुरंत api gateway खुल जाएगा। अब api gateway पे आपको बनानी है एपीआई, ठीक है, कौन सी, HTTP, WebSocket, REST API, private और रेस्ट एपीआई, चार ऑप्शंस मिलता है। आपको बनानी है रेस्ट एपीआई, तो बिल्ड कर लो। अब राइटिंग योर फर्स्ट एपीआई, भैया मेरी पहली एपीआई है, तो वो पूछ रहे कि आपको कैसी चाहिए, प्रोटोकॉल आपका रेस्ट चाहिए, तो हाँ मुझे रेस्ट चाहिए। आपको एक नई एपीआई एग्जाम्पल के थ्रू बनानी है या स्वैगर से बनानी है, न्यू एपीआई बनानी है। मुझे कहा भैया न्यू एपीआई बनानी है, हमें एग्जाम्पल से नहीं मतलब है, हमें नया नया बनाना है। एपीआई का नाम है गेट, गेट यूजर डेटा, क्योंकि हमारा ये जो lambda function है वो क्या कर रहा है, एक यूजर का डेटा लेके आ रहा है। अगर रिजल्ट आप देखो तो यूजर आईडी और कंप्लीटेड कुछ तो है, ठीक है। आप get user data, description gets the data from lambda, कुछ भी डिस्क्रिप्शन आप डाल सकते हो। एंड पॉइंट आप एज ऑप्टिमाइज डाल दो, थोड़ा सा फास्ट होता है एज ऑप्टिमाइज, मतलब एज कंप्यूटिंग में आ जाता है, थोड़ा सा फास्ट होता है, थोड़ा सा ऑप्टिमाइज रहता है। और बस क्रिएट एन एपीआई, इतनी सिंपल सी चीज थी। आपकी एपीआई क्रिएट हो चुकी है। अब आप उसको एपीआई को डिजाइन करना है कि वो एपीआई गेट एपीआई रहेगी, पोस्ट एपीआई रहेगी, कैसी एपीआई रहेगी। तो मैं एक्शंस में जाऊंगा, और इसको बड़ा कर देता हूँ पहले, क्रिएट अ मेथड कर दूंगा। तो एचटीटीपी मेथड्स होते हैं, तो रेस्ट एपीआई के मेथड रहेंगे एनी, डिलीट, गेट। तो मैं गेट कर देता हूं कि मैं गेट एपीआई बनाने वाला हूं, ठीक है। एपीआई बन चुकी है। अब वो कह रहा है कि आप कैसा इंटीग्रेशन करना चाहते हो, तो हम लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं, lambda function और api gateway का इंटीग्रेशन कर रहे हैं। एज अ डेवऑप्स इंजीनियर आपको सोचना पड़ता है कि क्या-क्या ऑथराइजेशन रहेंगे, क्या-क्या इंटीग्रेशन रहेंगे। तो मैं सिंपल सा lambda function के साथ इंटीग्रेट कर रहा हूं और lambda function है मेरा लर्न learning lambda नाम का फंक्शन है जो हमने लास्ट वीडियो में बनाया था। अगर आपने वीडियो अभी तक नहीं देखी तो तुरंत देख लीजिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग थी वो वीडियो। और ये करके मैं सेव कर रहा हूँ, you are about to give API gateway permission to invoke your lambda. हाँ भैया परमिशन दे दो जिससे कि मैं lambda function इन्वोक कर पाऊँ। अब मैं करूंगा टेस्ट अपनी एपीआई को, ठीक है, टेस्ट कर लो भैया एपीआई को। तो टे-, टेस्ट करके आ रही है एपीआई, मतलब मेरी एपीआई का जो मैं रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट कर रहा हूं वो रिस्पॉन्स मुझे मिल रहा है, एकदम मस्त मिल रहा है, मतलब एपीआई चल रही है। अब इस एपीआई को डिप्लॉय भी करना पड़ता है। आप देख सकते हो यहाँ पे एपीआई डिप्लॉय, तो एनेबल कोर्स कर देता हूं, मतलब let's say अगर मैं ब्राउजर के थ्रू एपीआई को कॉल कर रहा हूं या फिर क्रॉस ओरिजिन, अ, कॉल कर रहा हूं तो ये एनेबल करना पड़ता है। तो मैं कर देता हूं एनेबल कोर्स, ठीक है, एनेबल कोर्स कर दिया, टिक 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 सारे आ गए। अब मैं क्या करूंगा, डिप्लॉय कर दूंगा। डिप्लॉयमेंट स्टेज, एक नया स्टेज बना देता हूं, स्टेज का नेम डाल देता हूं मेरा डेव। तीन चार, अ, स्टेजेस होते हैं, डेव, अ, स्टेजिंग, प्रोडक्शन, ऐसे तीन स्टेज होते हैं अपने, अ, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में। तो मैं डेव बना देता हूं, डिस्क्रिप्शन कुछ तो डेवलपमेंट डाल देता हूं, ओके डेवलपमेंट डाल दिया और बस इतना ही, और करके मैं डिप्लॉय कर देता हूं। तो मेरी एपीआई हो चुकी है डिप्लॉय और एपीआई का यूआरएल भी मिल चुका है। तो ये गेट एपीआई है। अब एज प्रॉमिस्ड इसको टेस्ट किस पे करेंगे, इसको हम लोग टेस्ट करेंगे postman पे। postman बहुत ही अमेजिंग टूल है, मैं postman स्टूडेंट लीडर भी हूं, तो, अ, आपको अगर postman रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो मुझसे जरूर पूछ सकता है। तो postman हम लोग कर लेते हैं ओपन, ये रहा postman आपका, और इस postman पे हम लोग बना देते हैं एक नई एपीआई जिसका नाम, नाम तो नहीं, जिसका बेसिकली एंड पॉइंट क्या रहेगा ये रहेगा। तो एक कॉपी कर लो, कॉपी लिंक एड्रेस, और यहां पे जाके पेस्ट कर दो। अब ये गेट, ये क्या कर रहा है postman, आपकी एपीआई को कॉल करने का कोशिश कर रहा है, ठीक है, आपकी एपीआई को कॉल करने की कोशिश कर रहा है। और अगर मैं इसको सेंड कर दूं तो आपका आ चुका है रिस्पॉन्स, मतलब आपकी एपीआई दुनिया के किसी भी कोने से एक्सेसिबल है। आपने postman से उस चीज को टेस्ट भी कर लिया, बहुत ही सिंपल सा था। आपने देख लिया कैसे मैंने api gateway से एक एपीआई बनाई, उसको इंटीग्रेट किया aws lambda के साथ। lambda क्या होता है, मैंने यहां पे lambda बताया हुआ है। अब मैं ये भी बोल सकता हूं कि एक ऐड ट्रिगर कर दो कि भैया मेरा api gateway ऐड ट्रिगर, ठीक है। अब यहां पे मैं गेट यूजर डेटा को डेवलपमेंट के साथ सिक्योरिटी ओपन रख देता है और ऐड कर दो।
तो मतलब जब भी मेरी एपीआई ट्रिगर होगी वो ये lambda function को कॉल करेगी। सिंपल है, ठीक है। अभी कर देते हैं, ऐड ट्रिगर हो चुका है। तो आपका lambda function कुछ तो ऐसा दिख रहा है कि एक api gateway से वो ट्रिगर हो रहा है जिसके अंदर एक लेयर है, और बस आप अभी तक सिर्फ टेस्ट कर रहे थे, यहाँ पे आप टेस्ट कर रहे थे और आपका आउटपुट आ रहा था। अभी क्या होगा, अभी डायरेक्टली आपको उस lambda function का आउटपुट किसी भी स्क्रीन पे आएगा, किसी भी क्लाइंट पे आएगा। अगर मैं यहाँ पे ब्राउजर पे भी जाऊं, अगर मैं इसको ब्राउजर पे जाऊं और इसको रन करूं तो मुझे इसका आउटपुट आ चुका है, आप देख सकते हो आ चुका है। तो मतलब मेरी एक एपीआई बना दी है मैंने using AWS, that too serverless, मतलब कोई EC2 machine नहीं किया, कुछ नहीं किया, एक मस्त सी एपीआई बना दी। तो दोस्तों हम लोगों ने पूरे ट्यूटोरियल में देखा कि कैसे AWS की सर्विसेज को यूज करके आप lambda फंक्शंस बना सकते हो, gateway, api gateway के साथ इंटीग्रेशन कर सकते हो और उसको postman पे टेस्ट भी कर सकते हो। सिंपल सा ट्यूटोरियल था, मैंने एज प्रॉमिस्ड आप सबके लिए ये छोटा सा ट्यूटोरियल लेके आया। आई होप आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। आई होप आप डेवऑप्स अच्छे इंजीनियर बनो, AWS सीखो और लाइफ में बहुत अच्छा करते रहो। यहां तक वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए train with Shubham channel. Thanks for watching.